वो पता है कि जो टाटा मोरर से अपनी हर कोई सेग्मेंट में लगातार गारिया लाँच अप कर दिया दिया है जैसे कि टाटा की जो बजार लाँच होने वाले थी उसी तरह की ये कार इसी प्रेस प्लैट्फरम पे होगी जो 2020 ग्रेविटास होगी दोस्तों और ये एक सेवन सीटर कार होगी जो टाटा मोर्रस अपने फिबरुवारी 2020 में सेयर करेगा तो उसके एक स्पेक्टर प्राइस की बात करें तो ये के 2020 जो फेवरु आ रहेगा उसके ऑटा एक्स्पो में साय दिया फिर मर्च के एंडिंग में इस कार को लाउंच किया जा सकता है अगर इसकी price की बात करूँ तो उसकी expected price 16-20 lakh रुपीस आपको मिल जाएगी मतलब इस car का base variant आपको 16 lakh रुपीस में and top end variant आपको मिल जाएगा 20 lakh रुपीस में और जब ये car इंडियन मार्केट में launch हो जाएगी तब compete करेगी अपनी segment में आने वाली Mahindra XV500 और MG की Hector जो 7-seater आएगी उसके साथ और जो Kia की Seltos वो भी 7-seater के साथ आने वाली है और XV400 जो 7-seater वर्जन में आएगी वो इसके साथ compete करने वाली है अगर उसकी बात करूँ दोस्तों जिसकी market में आपको जो Tata Motors अपनी गारी domestic market में निकालेगी तो already testing अभी हाल फिलाल चल रही है जैसे कि दूसरी कारियों भी है Tata Motors की जैसे कि अब Tata Altros को दिख लीजिए Tata की Nexon जो electric आने वाली है Tata Tiago और Tata Tigor भी हम expect कर सकते हैं कि 2020 के mid में इस सभी कारों को launch किया जाए दो vehicle तो दोस्तों confirm है कि आने वाली January 2020 तक Tata Altros भी launch हो जाएगी और Nexon की जो electric कार आने वाली है इस model को भी Indian market में तूरंथी February या फिर January में इस कार को launch किया जाएगा company अपने 7-seater बजार को बहुत दिनों से testing करी ही Indian market में जोकिन अगर आप compare करेगे अपनी Tata Motor की segment की जो Tata Harrier है उससे ही तो उससे ये 7-seater कारोगी मतलब थोड़ी बहुत लंबी हो सकती है उसकी जो 3-road seat मिलेगी और standard version से काफी ये लंबी होने वाली है अगर दोस्तों उसकी engine power की बात करूँ तो उसमें आपको 2.0-liter का 4-cylinder engine मिलेगा जो Tata Motors जो most powerful SUV है अभी Indian market में उसी के आपको base platform पे मिलेगी और मैंने पहले भी बताया कि complete करेगी MG Hector किया Celtos और Jeep Compass के साथ और maximum power दोस्तों आउटपूट निकल के आता है 170 PS and 350 Nm का torque प्रोडूश करेगा engine आपको BS6 में मिलेगे और confirm है कि February 2020 में इस कार को launch किया जाएगा वैसे तो दोस्तो 2020 Auto Expo February में showcase किया जा सकता है लेकिन इस कार को slightly then आपको Harrier की जो बात करें उससे slightly थोड़ा लंबा हो सकता है तो उसके लिए उसकी टेस्टिंग भी सबसे ज्यादा जरूरत है दोस्तों तो इस कार को टेस्टिंग अभी हाल फिलाल चालु है तो अगर हम बा पीछे का लुक दिख लीजिए या फिर साइट प्रोफाल देखी लीजिए अरेक तरह से आपको टाटा हैडियर लगेगी लेकिन टाटा हैडियर से थोड़े बहुत आपको लंबी मिलेगी और थर्ड रोशी तो इसमें एप एड़ की जाएगी अगर बात करें उसकी इंट द्थ की तस्क्रीन और बहुत सारे से फीचर्स जो एडवांस फीचर्स टाटावी इंडियन मार्केट में ला रही है वह फीचर्स आपको मिलेगे शीवनच का अंडॉड आट्र काल्ब के कलने अक्टिवीटिटी मिलेगा और बहुत भी सारे फीचर्स जैसे कि आपको व्ल तो सारी जानकरी मैंने आपके शा Weise Earth क्योंई है तो दोस्तो जितनी आपको जानकरी और में आपका ले के आऊ तो उसके लिए पाने के लिए दुस्तो हमारी में के करशिभर है और साथ में प्लेज कर दीजिए हमारे होळसेермीsm करें की कुल भी अब्डि़ेटं